Bismillahirrahmanirrahim. Uh, topic we are going to cover in this video is the last uh, for rheumatology section. इसमें हम कवर करने लगे हैं गाउट और छोटे छोटे और टॉपिक्स। क्रिस्टल इंड्यूस आर्थ्रोपैथीज में गाउट इज़ नंबर वन। अब गाउट में पेशेंट अक्सर प्रेजेंट करता है। अच्छा, गाउट डिस्कस कर रहे हैं तो हम लोग U H S twenty twenty का एक पास्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Thirty five year old male, उसे एक्यूट पेन हुई है लेफ्ट नी में लास्ट नाइट, और इतनी सीवियर पेन होती है कि लोग आ, लोगों की आंख खुल जाती है सोते हुए। Joint is red, swollen, no fever, newly diagnosed hypertensive था और उसे हमने दिया, डॉक्टर ने दिया हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड और हमने पकड़ लिया कि हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड में क्या होता है। Hydrochlorothiazide is one of the thiazide diuretics, तो hypo hyperuricemia is its side effect. On examination, there is swelling, redness over the knee and movement is restricted due to pain. On examination, there is swelling, redness over the knees or movement is restricted due to pain. What is the likely diagnosis? We know it's gout. Gout का हम पढ़ते हैं क्लिनिकल फीचर्स। सबसे पहले तो ये फर्स्ट मेटाटार्सोफैलेंजियल जॉइंट्स टो को अफेक्ट करती है, जिसे पोडाग्रा कहते हैं। बाकी knees, ankle, P I P, D I P को भी अफेक्ट कर सकती है। इसकी एपिसोड ट्रिगर करती है severe at night and it's a severe episode. It wakes up patient from sleep. और अगर वो पेशेंट कुछ भी ना करे, कोई ट्रीटमेंट ना करे, तो it resolve spontaneously within three to fourteen weeks. What are the event जो ट्रिगर करते हैं गाउट को? Excessive alcohol intake, red meat intake. Red meat में फिर जितनी प्रोटीन है, protein brings up purine which brings up uric acid, and then trauma, surgery, infection, steroid withdrawal and drugs like diuretic, hydrochlorothiazide जो डायूरेटिक है, थायजाइड या furosemide, anti-TB medicines, pyrazinamide and ethambutol, and serious medical illnesses that trigger uh, gout infection, sorry gout की एपिसोड। अच्छा, अब जैसे इस क्वेश्चन में भी पूछा हुआ है कि write down three investigations to confirm. Confirmation करने के लिए हमने लेना ही लेना है एक साइनोवियल फ्लूइड एस्पिरेट और हम लोगों ने दूसरी चीज़ करवानी है एक्सरे। एक्सरे पे आप देखेंगे there would be punched out defects and erosive calcification. जो एक्यूट एपिसोड होती है ना गाउट की, उसमें हमें इतना इंपॉर्टेंस नहीं देते कि सीरम यूरिक एसिड लेवल कितना ज़्यादा कितना बड़ा है, क्योंकि एक्यूट एपिसोड में तो serum uric acid level would be like normal या लो। आपने देखनी है उसकी साइनोवियल फ्लूइड में कि साइनोवियल फ्लूइड में क्या चीज़ दिख रही है आपको, क्या नहीं दिख रही है। You would find you will find negatively birefringent needle shaped crystals और there will be neutrophilia. Five thousand to fifty thousand होंगे न्यूट्रोफिल्स। जैसे न्यूट्रोफीलिया, थ्रोम्बोसाइटोसिस, ईओसिनोफिलिया था रूमेटॉइड आर्थराइटिस में, इस तरह यहाँ पे भी इंक्रीज हुए होते हैं न्यूट्रोफिल्स के नंबर। एस एल ई में हालांकि कम होते हैं। अच्छा जी, बाकी वही कि रेड वार्म जॉइंट होगा और टेंडर होगा, इसलिए इसके डिफरेंशियल डायग्नोसिस में इन्फेक्टिव सेलुलाइटिस भी आता है। उसकी पिक्चर ऐसी होती है, आप गूगल से भी देख सकते हैं कि डॉक्टर में सिंह के इन्फेक्टिव सेलुलाइटिस है। Septic arthritis, pseudo gout and gout can be its differential diagnosis.
ट्रीटमेंट एक्यूट गाउटी आर्थराइटिस है तो पेन को डिमिनिश करेंगे आप। एक्यूट स्टेट में मैंने बताया, हमने ये नहीं देखना कि सीरम यूरिक एसिड लेवल फ्लक्चुएशन कितना करा, हमने जॉइंट को इरोजन से और उसके जॉइंट डिस्ट्रक्शन से बचाना है। Give NSAIDs, give steroids orally, but if the patient is unable to tolerate NSAIDs or colchicine or patient is uh, elderly, is an elderly patient या पेशेंट को रीनल इम्पेयरमेंट है तो इंट्राआर्टिकुलर भी हम दे सकते हैं। Colchicine it's rarely used but हाँ इट इज़ स्टिल अवेलेबल और यूज़ होती है। अब क्रॉनिक थेरेपी, लेट्स सपोज एक पेशेंट है, जैसे यहाँ भी बताया thirty two years old man आया और पहले आया, हमने एस्पिरेशन किया और उसे एनसेड स्टार्ट किए, छः महीने बाद फिर आया, उसे दूसरी एपिसोड हुई, फिर एस्पिरेशन किया, एनसेड स्टार्ट दिए, चार लगातार एपिसोड हो चुके हैं और एक साल हो चुका है उसे अच्छे खासे एपिसोड्स के बावजूद वो ठीक नहीं हो रहा, तो उसे हम कहते हैं क्रॉनिक बन गया गाउट। और उस क्रॉनिक थेरेपी में हम लोगों ने क्या करना है, सीरम यूरिक एसिड को डिक्रीज़ करना हमारा अव्वलीन मकसद होना चाहिए। हाइपो यूरिसीमिक थेरेपी हमने देनी है। एक तो पेशेंट को कहना डाइट, डाइट में low purine diet, limitation of alcohol, avoidance of diuretics. दूसरा allopurinol, it's a drug of choice, उस इसकी डोजेज होती है hundred milligram per decilitre, sorry hundred milligram per day, decilitre नहीं, hundred milligram per day, it's a drug of choice. वो यहाँ पेशेंट कोई भी ओवर प्रोड्यूसर हो, अंडर सिक्रेटर हो, पेशेंट विद रीनल फेलियर या किडनी स्टोन, तो इसके लिए बेस्ट है। नहीं तो अगर एलोप्यूरिनॉल से टॉलरेंट है तो फेबुक्सोस्टेट दे दें, और अगर अंडर सिक्रेटर पेशेंट है तो उसको कोई uricosuric drug like probenecid, eighty percent of the adults, more eighty percent of the adults को दी जाती है, though it is rarely used today. अगर खुदा ना खास्ता एक पेशेंट जो क्रॉनिक थेरेपी में है उसे एलोप्यूरिनॉल मिल रही है, उसको दोबारा कोई एक्यूट अटैक होता है तो आपने एलोप्यूरिनॉल उसकी स्टॉप नहीं करनी, उसकी एलोप्यूरिनॉल कंटिन्यू रखनी है, ठीक। और कभी भी एक्यूट फेज़ में उसे एलोप्यूरिनॉल रिकमेंड नहीं करनी। अब हम आ जाते हैं जो अपना नेक्स्ट है, जो क्रिस्टल प्रोड्यूसिंग क्रिस्टल इंड्यूस्ड आर्थ्रोपैथीज में सूडोगाउट। सूडोगाउट में कैल्शियम पायरोफॉस्फेट क्रिस्टल डिपोजिशन होती है मोस्टली इन एडल्टली पॉपुलेशन, जहाँ पे प्री एग्जिस्टिंग जॉइंट डैमेज हो पहले से ही, या फिर सेकेंडरी भी हो सकती है अगर कोई मेटाबॉलिक डिफेक्ट हो, अगर कोई patient that is age less than fifty और उसे इस तरह की कंडीशंस सूडोगाउट की आ रही हो तो इसका मतलब है मोस्ट लाइकली कोई मेटाबॉलिक एबनॉर्मलिटी है, लाइक हाइपर पैराथायरॉयडिज्म, हीमक्रोमेटोसिस, जो हमने पढ़ा था कि लंग में, लिवर में, पैंक्रियाज में और जॉइंट्स में आयरन डिपोजिशन हो सकता है, pseudogout. Hyperphosphatemia, hypermagnesemia, hyperphosphatemia would lead to definitely opposite उसका इफेक्ट कैल्शियम पे होगा, कैल्शियम ज़्यादा डिपॉजिट हो रही है। ये इसका क्या क्या इफेक्ट करता है जॉइंट्स में, knees they are commonly affected, फिर रिस्ट, शोल्डर, एंकल। और सूडोगाउट की जो acute presentation it's definitely like gout, but it may also present as asymptomatic in chronic form में, कोई पेन पेनलेस प्रेजेंट कर जाए। डेफिनेटिव डायग्नोसिस अब यहाँ देखें, वहाँ था गाउट में नेगेटिवली बायफ्रिंजेंट नीडल लाइक क्रिस्टल्स, यहाँ पे पॉजिटिवली बायफ्रिंजेंट रोम्बॉइड या rectangular like crystals on synovial fluid aspiration. और एक्सरे में हमें क्या दिखेगा, एक्सरे में हमें दिखेगा कि जो नी जॉइंट है, लेट्स सपोज अगर हम नी जॉइंट की बात करें तो यहाँ पे रेडियो डेंस डिपॉजिट्स होंगे, लाइक कॉस्ट Chondrocalcinosis, radiodense deposits in joint menisci या आर्टिकुलर कार्टिलेज, कैल्शियम की डिपोजिशन होगी that would be visible in cartilages. Let suppose if this is ऊपर वाली फीमर है और ये नीचे टिबिया है, तो इसके दरमियान ये प्लेट्यूज हैं, इसके दरमियान जो मेनिस्का बने हुए हैं यहाँ पे डिपोजिशन होगी कैल्शियम की, जो अच्छी खासी नज़र आती है कि कैल्शियम डिपोजिशन हुई हुई है। जबकि नॉर्मल आप देखेंगे ना एक्सरे, नॉर्मल में नज़र नहीं आएगी, ये मेनिस्का है, ये इसमें नज़र आएगा कैल्शियम पायरोफॉस्फेट में। सेप्टिक आर्थराइटिस, अब ये सिनेरियो गौर से देखें, sixty seven year old woman है, वो रूमेटॉइड आर्थराइटिस उससे पहले से ही था, लेकिन दो दिन से उसको शोल्डर पेन बहुत ज़्यादा है और उसका decrease passive and active movement, range of motion of the right shoulder joint, erythema है उसके साथ। तो वो पूछ रही है कि क्या आया, is it related to rheumatoid arthritis का फ्लेयर, क्या वो स्टेरॉइड जारी रखें या ना रखें। सेप्टिक आर्थराइटिस में seem like again gout, pseudo gout, reactive arthritis या लाइम डिजीज़ का सिनेरियो उसका मिलता जुलता हो सकता है। लेकिन एक पेशेंट जो स्पेशली ओल्ड एज में आता है या किसी भी एज में आता है और आर्थराइटिस की कंप्लेन के साथ आता है, आपने उसका करना सबसे पहले आर्थ्रोसेंटेसिस ही है। अब यह सेप्टिक आर्थराइटिस दो क्लासेस में डिवाइड होता है। अगर तो एज मोर देन फोर्टी है, मोर देन फोर्टी है तो ये गोनोरिया की तरफ जाता है, जो गोनोरिक आर्थराइटिस है, गोनोरिक इन्फ्लेमेशन है, उसकी तरफ जाता है। और if it's more than forty तो स्टैफ ने या स्ट्रेप ने कोई ना कोई जॉइंट में इन्फ्लेमेशन की हुई है। जो लेस देन फोर्टी है इन वुमेन या in man, specially in man, तो gonorrhoea causes gonorrhoea gonococcal arthritis. और ओल्ड एज में staph aureus causes, staph aureus specially क्यों कॉज करता है, क्योंकि ओल्ड एज में पहले ही there is pre existing joint destruction, specially in rheumatoid arthritis या डायबिटीज मेलाइटस में there is highest risk because of chronic chronic inflamed destroyed joints, steroid therapy जो इम्यूनोसप्रेशन करती है, and skin breakdown over the deformed joints. कोई भी बैक्टीरियल अगर आर्थराइटिस हुआ है, एक्यूट बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुई है, आपने आर्थ्रोसेंटेसिस की ऑब्वियसली उसका कल्चर करने के लिए, अब ज़रूरी नहीं है कल्चर पे आ जाए, जैसे गोनोरिया है, इट माइट बी पॉसिबल वो पॉजिटिव कल्चर्स ना दें या ग्राम स्टेन पे ना आए, और वो कल्चर करते भी चॉकलेट एगार पे। लेट सपोज वो आ जाए स्टैफ या स्ट्रेप निकल आए, दोनों सूरतों में आपने उसको अच्छे खासे जॉइंट स्पेस को अच्छे से धोना है, आर्थ्रोसेंटेसिस आर्थ्रोस्कोपी से उसको पूरे जॉइंट स्पेस को क्लियर करना है और क्लीन करना है। हाउ वुड यू ट्रीट, अगर तो स्टैफ या स्ट्रेप्ट है फिर तो नेफ्सिसिलिन वैंकोमाइसिन स्टैफ के केस में। ओल्ड एज, अगर ओल्ड पेशेंट है कोई like seven two years old man और रूमेटॉइड आर्थराइटिस के साथ आ रहे हैं, डायबिटीज़ के साथ आ रहा है, तो नेफ्सिसिलिन वैंकोमाइसिन दे देनी है। और अगर जो है patient thirty years old woman है, मोनो आर्टिकुलर जॉइंट आर्थराइटिस के साथ आती है, डब्ल्यू बी सी काउंट बहुत ज़्यादा है, तो उसे गोनोरिया की ट्रीटमेंट सेफ्ट्रायक्सोन दे देनी है। फिर डिस्कस की हुई है vasculitis syndromes vasculitis and inflammatory process और ब्लड वेसल्स क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व करती हैं, different types of blood vessels और उनकी इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शंस। जैसे वेगनर्स ग्रैनुलोमेटोसिस है, मिडल साइज्ड ये वेसल्स को होता है, अब इसका सी से याद रखना, सी फॉर सी अंका, जिसमें सी अंका पॉजिटिव होता है सीरोलॉजिकल, और सी से अगर ये बंदे के सर है, ये बाजू हैं और ये टांगे हैं जो पैथोमा ने पढ़ाया था, तो सी बनाए, सी ऊपर नोज़, नीचे लंग्स और उससे नीचे किडनीज, तीनों को अफेक्ट करता है अच्छा खासा। इसका ट्रीटमेंट स्टीरॉइड्स एंड इम्यूनोसप्रेसेंट, आगे सबका ट्रीटमेंट स्टीरॉइड्स और इम्यूनोसप्रेसेंट्स है, ठीक। पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा, ये भी मीडियम साइज वेसल करती है, ये सारे ऑर्गन्स इन्वॉल्व करेगी, G I T, skin, kidneys, nerves, सब कुछ, इवन नर्व्स में poly peripheral neuropathies, foot drop, wrist drop और इस तरह के मसले करते हैं, लेकिन शुक्र है लंग्स को छोड़ देती है। ये भी इन्वॉल्व करती है मीडियम साइज वेसल्स को और इसमें भी पी एंका पॉजिटिव होता है। अब इसके हम लेते हैं बायोप्सी। बायोप्सी लेने का असूल ये होता है कि इसका अगर हम छोटा सा पोर्शन ले तो हो सकता है कि बायोप्सी में पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा नज़र ना आए, क्योंकि इसका ना beaded bead on string appearance बनती है ऐसे कि फाइब्रोस पैटर्न है, यहाँ पे नॉर्मल था वो थोड़ा सा नॉर्मल डायलेटेड रह जाता है, फिर ये फाइब्रोसिस हो गई आर्टरी की इस इस एरिया में, फिर डायलेटेड हो गई, फिर फाइब्रोसिस होगी, फिर ये नॉर्मल पैटर्न आ गया। तो हमें एक लार्ज सेगमेंट लेना पड़ता है मीडियम साइज आर्टरीज का टू डिटेक्ट के पॉलीआर्थराइटिस नोडोसा है कि नहीं है। और इसकी ट्रीटमेंट स्टीरॉइड्स एंड साइक्लोफॉस्फामाइड को भी साइटोटॉक्सिक ड्रग। फिर स्मॉल साइज आर्टरीज में शर्ग स्ट्रॉस सिंड्रोम आता है, जिसमें there is eosinophilia, there is asthma and lung involvement. हम बायोप्सी करके पता लगाते हैं, कंफर्म करते हैं डायग्नोसिस को। Churg Strauss is also p-ANCA positive. Treatment same as P N, polyarteritis nodosa, prednisolone और साइटोटॉक्सिक ड्रग में साइक्लोफॉस्फामाइड कुछ भी दे दें। टेम्पोरल जाइंट टेम्पोरल आर्थराइटिस या जाइंट सेल आर्थराइटिस से कहते हैं। ये दो, वैसे तो ये लार्ज साइज आर्टरीज़ की ही है बीमारी, ये दो तरह की होती थी, हम दो तरह के एज ग्रुप्स में पढ़ते थे। If it's less than fifty तो हम कहते थे कि ये टाका याकू सॉरी टाकायासु आर्थराइटिस है, और अगर जो है if it is more than fifty years elderly age group में आता है तो इसे हम कहते हैं जाइंट सेल आर्थराइटिस है, यहाँ से टेम्पोरल सेल आर्थराइटिस। अब टेम्पोरल आर्टरीज कहाँ क्या होती हैं, मतलब किस किस एरिया को सप्लाई करती हैं, वहाँ वहाँ एकदम सडन अगर एक एडल्टली पेशेंट आता है more than fifty to sixty years of age and there is new onset headache, तो वो हम कहते हैं कि जाइंट सेल आर्थराइटिस में आता है। That supply head, eyes and optic nerve, और वहाँ पे अपने सिम्टम्स देता है। Specially there is jaw claudication, pain while combing hair and decreased vision, blurry vision, tongue numbness and really sudden loss of vision. इसकी ट्रीटमेंट क्या है? कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स ऑब्वियसली ये भी इन्फ्लेमेटरी है तो इसमें ई एस आर पॉजिटिव होगा। अब जैसे ये इस पेशेंट में seventy two years old woman comes to you because she has been bothered by right sided headache. अच्छा, इस पेशेंट को भी seventy two years old woman है, इसको भी कभी हेडेक नहीं हुई, कभी माइग्रेन नहीं रही, लेकिन अचानक हेडेक स्टार्ट हुई है। हम इसके भी क्या करेंगे, देखेंगे ई एस आर रेज्ड है तो हम प्रेडनिसोलोन स्टार्ट कर देंगे, most probably it is temporal arteritis. Last जो टॉपिक है हमारा एम सी क्यूज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, इन्फ्लेमेटरी मायोपैथीज, कि इन्फ्लेमेशन हुई है, ऑटो इम्यून ऑब्वियसली कोई एंटीबॉडी वगैरह का रिएक्शन है एंड मसल्स इन्वॉल्व हैं, जो कि मायोपैथीज है तो मसल वीकनेस तो होगी होगी, there would be progressive muscle weakness जैसे कि scenario forty two year old woman है admitted to service with admitted to your service with severe proximal weakness for two months. Her examination shows diffuse lilac rash over sun exposed areas और motor strength भी decrease in upper and lower proximal muscle groups. तो क्लिनिकल फाइंडिंग्स में अच्छा ये जो है ना lilac rash it's very specific कि अच्छा ये डर्मेटोमायोसाइटिस की तरफ आता है, लेकिन ओवरऑल अगर हम क्लिनिकल फीचर्स देखें तो सारे मसल्स इन्वॉल्व हैं, सारे मसल्स में वीकनेस है। That is difficult for women to get up from chair, for combing hairs या lift any object, fine motor task, writing वगैरह वाले मसल्स भी इन्वॉल्व हैं, सिवाय ocular muscles they are never involve. और अगर इन्फ्लेमेटरी मायोपैथीज में जैसे पोलीमायोसाइटिस आता है, डर्मेटोमायोसाइटिस आता है, इंक्लूजन बॉडी मायोसाइटिस आता है, तो पोलीमायोसाइटिस और डर्मेटोमायोसाइटिस अगर है किसी पेशेंट में तो इसका मतलब है कोई अंडरलाइंग कार्सिनोमा है उसमें। ये पैरानियोप्लास्टिक सिंड्रोम्स में आते हैं, जैसे लैम्बर्ट ईटन सिंड्रोम है, ये भी paraneoplastic syndrome of small cell lung cancer आता है, तो ये भी स्मॉल सेल लंग कैंसर में ही ऐसे मैनिफेस्ट करते हैं। डर्मेटोमायोसाइटिस के आगे फर्दर स्किन इन्वॉल्वमेंट का बताया कि पर, ये वाला purple lilac discoloration on the face, eyelids and sun exposed area of the body. और जो नकल्स हैं उस नकल्स पे Gottron papules, they are scaly lesion that formed over the knuckles. Laboratory findings में मसल्स इन्वॉल्व है तो सी पी केज ने तो राइज होना ही होना था। Elevation of the muscle enzyme C P K and aldolase, ये तो फाइव टू फिफ्टी फोल्ड जो हैं अच्छे खासे राइज होंगे। डर्माटोमायोसाइटिस के लिए एंटी जो वन देख लेते हैं, anti auto antibodies, and how would you diagnose, again muscle biopsy would help. Electromyography से भी you will see के इसके पोटेंशियल, मायोपैथिक पोटेंशियल जो है अच्छे खासे, they are short duration and low amplitude unit. Treatment steroids and immunosuppressive therapy, वो आगे फर्दर लिखा हुआ है कि पोलीमायोसाइटिस और डर्मेटोमायोसाइटिस के लिए स्टीरॉइड्स है और इंक्लूजन बॉडी मायोसाइटिस के लिए इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी है, but overall you can give steroids and immunosuppressive therapy. I hope this was a helpful video. जज़ाकल्लाह खैरन फॉर वॉचिंग।